जय श्री कृष्णा, राधे राधे। हमारे चैनल Om Gyan Sagar में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं गोपाष्टमी पूजन विधि कहानी और आंवला नवमी की पूजा विधि कहानी आदि। इसी के बारे में आज हम आप सभी को बताएंगे। मैं हूं रीना शर्मा, आज आपके लिए लेकर आई हूं बहुत ही सुंदर कहानी, कथा, पूजा विधि। इस व्रत और उपवास करने से सभी कार्य पूर्ण होते हैं और अंत में मोक्ष की प्राप्ति होती है। भगवान विष्णु है माता लक्ष्मी का सदैव उन पे आशीर्वाद बना रहता है। यह व्रत कार्तिक मास में किया जाता है। कार्तिक मास में पूजा की जाती है, व्रत किया जाता है। श्रद्धा और प्रेम से करने से सभी मनोरथ सिद्ध होते हैं। अगर आप लोगों ने हमारे चैनल Om Gyan Sagar को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल Om Gyan Sagar को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक और सभी परिवार दोस्तों के साथ जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सके ताकि सभी को जानकारी मिल सके और कथा कहानी सुन सके। कार्तिक शुक्ल पक्ष अष्टमी तिथि को गोपाष्टमी के रूप में मनाया जाता है। इस दिन भगवान श्री कृष्ण ने गोचारण लीला आरंभ की थी। गोपाष्टमी पूजन विधि। इस दिन बछड़े सहित गाय का पूजन करने का विधान है। इस दिन प्रातःकाल स्नान आदि करने के बाद प्रातःकाल ही गौओं को और बछड़ों को भी स्नान कराया जाता है। गौ माता के अंगों में मेहंदी, रोली, हल्दी आदि के थापे लगाए जाते हैं। गायों को सजाया जाता है। प्रातःकाल ही धूप, दीप, पुष्प, अक्षत, रोली, गुड़, जलेबी, वस्त्र और जल से गौ माता की पूजा की जाती है और आरती उतारी जाती है। पूजन के बाद गौ ग्रास निकाला जाता है। गौ माता की परिक्रमा की जाती है। परिक्रमा के बाद गौ के साथ कुछ दूर तक चला जाता है। कई जगह ये मान्यता भी है कि गौ माता के नीचे से निकलने से सभी तरह के पाप कष्ट दूर होते हैं और स्वर्ग की प्राप्ति होती है। श्री कृष्ण की गोचरण लीला की कहानी। भगवान ने छठे वर्ष की आयु में प्रवेश किया। तब एक दिन भगवान माता यशोदा से बोले, मैया अब हम बड़े हो गए हैं। मैया यशोदा बोली, अच्छा लल्ला, अब तुम बड़े हो गए हो तो बताओ अब क्या करें। भगवान ने कहा, हम अब बछड़े चराने नहीं जाएंगे, अब हम गाय चराएंगे। मैया ने कहा, ठीक है, बाबा से पूछ लेना। मैया के इतना कहते ही झट से भगवान नंद बाबा से पूछने चले गए। बाबा ने कहा, लाला अभी तुम बहुत छोटे हो, अभी तुम बछड़े ही चराओ। भगवान ने कहा, बाबा अब मैं बछड़े नहीं गाय ही चराऊंगा।
जब भगवान नहीं माने तब बाबा बोले, ठीक है लाल, तुम पंडित जी को बुला लाओ, वह गोचारण का मुहूर्त देखकर बता देंगे। बाबा की बात सुनकर भगवान झट से पंडित जी के पास पहुंचे और बोले, पंडित जी आपको बाबा ने बुलाया है, गोचारण का मुहूर्त देखना है। आप आज का ही मुहूर्त बता देना, मैं आपको बहुत सारा माखन दूंगा। पंडित जी ने नंद बाबा के पास पहुंचे और बार बार पंचांग देखकर गणना करने लगे। तब नंद बाबा ने पूछा, पंडित जी क्या बात है, आप बार बार क्या गिन रहे हैं? पंडित जी बोले, क्या बताएं नंद बाबा जी, केवल आज का ही मुहूर्त निकल रहा है, इसके बाद तो एक वर्ष तक कोई मुहूर्त नहीं है। पंडित जी की बात सुनकर नंद बाबा ने भगवान को गोचारण की स्वीकृति दे दी। भगवान जो समय को कोई कार्य करे वही शुभ मुहूर्त बन जाता है। उसी दिन भगवान ने गोचारण शुरू किया था और वह शुभ तिथि कार्तिक मास में शुक्ल पक्ष अष्टमी भगवान के गोचारण आरंभ करने के कारण यह तिथि गोपाष्टमी कहलाई। गोपाष्टमी के नाम से ही पूजा की जाती है। माता यशोदा ने अपनी लल्ला के श्रृंगार किया और जैसे ही पैरों में जूतियां पहनाने लगी तो लल्ला ने मना कर दिया और बोले, मैया यदि मेरी गोएं जूतियां नहीं पहनती तो मैं कैसे पहन सकता हूँ? यदि पहनना सकती हो तो उन सभी को भी जूतियां पहना दो। और भगवान जब तक वृंदावन में रहे, भगवान ने कभी पैरों में जूतियां नहीं पहनी। आगे आगे गाय और उनके पीछे बांसुरी बजाते भगवान, उनके पीछे बलराम और श्री कृष्ण के यश का गान करते हुए ग्वाल गोपाल भी इस प्रकार से विहार करते हुए भगवान ने उन वन में प्रवेश किया। तब से भगवान की गोचरण लीला का आरंभ हुआ, शुरू हुआ। गो या गाय हमारी संस्कृति की प्राण है। ये गंगा, गायत्री, गीता, गोवर्धन और गोविंद की तरह पूजनीय है। हम गाय को गो माता कहकर संबोधित करते हैं। मान्यता है कि दिव्य गुणों की स्वामिनी गो पृथ्वी पर साक्षात देवी के समान है। माना जाता है कि जो मनुष्य प्रातःकाल स्नान करके गो स्पर्श करता है वह पापों से मुक्त हो जाता है। गो के पैरों में लगी हुई मिट्टी का तिलक करने से तीर्थ स्थान का पुण्य मिलता है। यानी सनातन धर्म में गो को दूध देने वाला एक निरा पशु न मानकर सदा से ही उसे देवताओं की प्रतिनिधि माना जाता है। गाय के अंगों में देवी देवताओं का निवास। पद्म पुराण के अनुसार गाय के मुख में चारों वेदों का निवास है। उसके सींगों में भगवान शंकर और विष्णु सदा विराजमान रहते हैं। गाय के उदर में कार्तिकेय, मस्तक में ब्रह्मा, ललाट में रुद्र, सींगों के अग्रभाग में इंद्र, दोनों कानों में अश्विनी कुमार, नेत्रों में सूर्य और चंद्र, दांतों में गरुड़, जिह्वा में सरस्वती, गुर्दा में सारे तीर्थ, मूत्र स्थान में गंगा जी, रोम कुंपों में ऋषिगण।
गोपाष्टमी का व्रत पूजा विधि विधान से करने से सभी कार्य सिद्ध होते हैं और मोक्ष की प्राप्ति होती है। आंवला नवमी के बारे में बताते हैं कथा पूजा विधि।
नवमी इस दिन भगवान कृष्ण वृंदावन गोकुल की गलियाँ छोड़ मथुरा गए थे। इस दिन उन्होंने अपनी बाल लीलाओं को त्याग कर अपने कर्तव्य के पथ पर कदम रखा था। यह पूजा खास तौर पर उत्तर भारत में की जाती है। इस दिन वृंदावन की परिक्रमा शुरू कर दी जाती है। महिलाएँ आंवला नवमी की पूजा पूरे विधि विधान के साथ करती है। यह पूजा संतान प्राप्ति एवं पारिवारिक सुख सुविधाओं के लिए किया जाता है और यह व्रत कार्तिक मास की नवमी के दिन किया जाता है। आंवला नवमी अथवा अक्षय नवमी कार्तिक मास शुक्ल पक्ष की नवमी के दिन मनाई जाती है। यह पर्व दिवाली त्योहार के बाद आता है। 2021 में 12 नवंबर को मनाई जाएगी। इस दिन के साथ भारत के दक्षिण एवं पूर्व में पूजा का ज़्यादा महत्व है। यह पर्व भी बड़े जोरों शोरों से मनाया जाता है। आंवला नवमी तिथि 12 नवंबर 2021, पूजा का मुहूर्त छः बजकर पैंतालीस मिनट से ग्यारह बजकर चौवन मिनट तक का। आंवला नवमी की कथा। एक व्यापारी और उसकी पत्नी जो काशी में रहते थे, उनकी कोई संतान नहीं थी। इसी कारण व्यापारी की पत्नी हमेशा दुखी सी रहती थी और इसका स्वभाव भी चिड़चिड़ा हो गया था। एक दिन उसे किसी ने कहा कि अगर वो संतान चाहती है तो वह किसी जीवित बच्चे की बलि भैरव बाबा के सामने दे, इससे उसको संतान प्राप्ति होगी। उसने यह बात अपने पति से कही, लेकिन पति को यह बात अच्छी नहीं न लगी। वह व्यापारी की पत्नी को संतान प्राप्ति की चाह ने इस तरह से बाँध दिया था कि उसने अच्छे बुरे की समझ को ही त्याग दिया और एक दिन एक बच्चे की बलि भैरव बाबा के सामने दे दी, जिसके परिणाम स्वरूप उसे कई रोग हो गए। अपनी पत्नी की यह हालत देख व्यापारी बहुत दुखी था। उसने इसका कारण पूछा, तब उसकी पत्नी ने बताया कि उसने एक बच्चे की बलि दी, इसी कारण इसका यह हाल हुआ है। यह सुनकर व्यापारी बहुत क्रोध हुआ और उसने उसे बहुत मारा, पर बाद में उसे अपनी पत्नी की दशा पर दया आ गई और उसने उसे सलाह दी कि वो अपने पाप की मुक्ति के लिए गंगा में स्नान करे और सच्चे मन से प्रार्थना करे। व्यापारी की पत्नी ने वही किया। कई दिनों तक गंगा स्नान किया और तट पर पूरी श्रद्धा के साथ पूजा की। इससे प्रसन्न होकर माता गंगा ने एक बूढ़ी औरत के रूप में व्यापारी की पत्नी को दर्शन दिए और कहा, उसके शरीर के सारे विकार दूर करने के लिए वो कार्तिक
मास शुक्ल पक्ष की नवमी के दिन वृंदावन में आंवले का व्रत रख उसकी पूजा करेगी तो उसके सभी कष्ट दूर होंगे। व्यापारी की पत्नी बड़े विधि विधान के साथ पूजा की और उसके शरीर के सभी कष्ट दूर हो गए और उसे सुंदर शरीर प्राप्त हुआ, साथ ही उसे सुंदर पुत्र की प्राप्ति भी हुई। तब ही से महिलाएं संतान प्राप्ति की इच्छा से आंवला नवमी का व्रत रखती है। यह व्रत घर की महिलाएं संतान प्राप्ति और परिवार के सुख के लिए करती है। आजकल यह पूजा एक पिकनिक के रूप में पूरे परिवार एवं दोस्तों के साथ मिलकर भी की जाती है। आंवले का पौधा, पत्ते एवं फल, तुलसी के पत्ते एवं पौधा, कलश एवं जल, कुमकुम, हल्दी, सिंदूर, अबीर, गुलाल, चावल, नारियल, सूत का धागा, धूप, दीप, माचिस, श्रृंगार का सामान, साड़ी, ब्लाउज, दान के लिए अनाज। औरतें जल्दी उठकर नहा धोकर साफ कपड़े पहनती है। इस दिन आंवला के पेड़ की पूजा होती है और उसी के पास भोजन किया जाता है। पूरा परिवार नहीं जाता तब भी औरतें तो इस दिन को बड़ी धूमधाम से अपने मित्रों परिवार के साथ मनाती है। जो लोग बाहर कहीं नहीं जाते वे घर में आंवले के छोटे पौधे के पास ही उनकी पूजा करते हैं और फिर भोजन करते हैं। आंवले के पेड़ की पूजा की जाती है, उसकी परिक्रमा का विशेष महत्व है। आंवले के वृक्ष में दूध चढ़ाया जाता है, पूरी विधि के साथ पूजन किया जाता है। श्रृंगार का सामान एवं कपड़े किसी गरीब सुहागन अथवा ब्राह्मण पंडित को दान देते हैं। इस दिन दान का विशेष महत्व होता है। गरीबों को अनाज अपनी इच्छा अनुसार दान देते हैं। सफेद या लाल मोली के धागे से इसकी परिक्रमा करते हैं। औरतें अपने अनुसार आठ या एक सौ आठ बार परिक्रमा करती है। इस परिक्रमा में आठ या एक सौ आठ की चीजें चढ़ाई जाती हैं। इसमें औरतें बिंदी, टाफी, चूड़ी, मेहंदी, सिंदूर आदि कोई भी वस्तु का चुनाव कर सकती है और इसे आंवला के पेड़ में चढ़ाती है। इसके बाद इस सामान को हर सुहागन औरत को टीका लगाकर दिया जाता है। फिर सब साथ बैठकर कथा सुनती है और खाने बैठती है। इस दिन ब्राह्मणी औरत को सुहाग का सामान, खाने की चीज और पैसे दान में देना अच्छा माना जाता है। आजकल तो कई बड़े बड़े गार्डन में आंवला नवमी का पूजन का आयोजन भी किया जाता है। पूरे परिवार के साथ सभी महिलाएं गार्डन में इकट्ठी होती हैं और पूजा करती हैं और साथ में मिलकर सभी भोजन करते हैं, कई खेल खेलते हैं और भजन एवं गाने, कीर्तन, सत्संग करते हैं, आंवला पूजन पूरा करते हैं। इस तरह विधि विधान से पूजा करते हैं।
इस तरह आंवला नवमी की कथा और पूजा श्रद्धा प्रेम से करने से सभी इच्छा पूरी होती है और सुंदर संतान की प्राप्ति होती है। यह कथा कहानी पूजा विधि हमने आप सभी को वीडियो के माध्यम से बताया। उम्मीद करते हैं कि हमारी जानकारी आप सभी को बहुत पसंद आएगी और हमारे चैनल Om Gyan Sagar को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करना ना भूलें और सभी परिवार दोस्तों के साथ जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आप सभी को गोपाष्टमी और आंवला नवमी की हार्दिक शुभकामनाएं। जय श्री कृष्णा, राधे राधे।